Pratima GS academy पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज का प्रश्न है, राजकोषीय नीति की चक्रीयता के अर्थ को स्पष्ट कीजिए। अनुचक्रीय तथा प्रतिचक्रीय राजकोषीय नीति का अर्थ और महत्व भी बताइए। यहाँ पे राजकोषीय नीति के वजह से किस तरह का नुकसान हो सकता है, किस तरह का फ़ायदा है, किस तरह के चक्र चलते हैं, इस पे आपको चर्चा करनी है। आप लोग लाइक करें, शेयर करें और जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। और राजकोषीय नीति तो आपको यहाँ पे पता होना चाहिए कि राजकोषीय नीति है क्या। मैंने पिछले क्वेश्चन में दे दिया था कि राजकोषीय नीति क्या है। और राजकोषीय नीति की चक्रीयता के अर्थ को स्पष्ट करें तो यहाँ पे देखिए, इसमें प्रश्न में ही उत्तर निहित है। चक्रीयता के अर्थ पूछ रहा है, यानी कि चक्र दो प्रकार के होते हैं, एक अनुचक्र एक प्रतिचक्र, यानी एक क्लॉकवाइज एक एंटी क्लॉकवाइज। तो इसके अर्थ और महत्व को बताना है। प्रश्न में केवल एक ही बात पूछी गई है, चक्रीयता से संबंधित। आपको लिखना कैसे है, राजकोषीय नीति की चक्रीयता उत्पादन स्थितियों के सापेक्ष, उत्पादन स्थितियों के सापेक्ष सरकार के व्यय और करों में परिवर्तन की दिशा को दिखाती है। जाहिर सी बात है कि भाई जितना हमारे पास राजस्व आएगा उसी के आधार पर हम खर्च करेंगे। जब उसी के आधार पर हम खर्च करेंगे तो दोनों के बीच जो अंतर आएगा वही राजकोषीय घाटा होता है। अगर हम ज़्यादा व्यय किए, कमाई किए तो राजस्व घाटा होगा, और यदि हम कम व्यय किए ज़्यादा आय किए तो राजस्व अधिशेष होता है। लेकिन सरकारी नीतियों के तहत, सरकारी कार्यों के तहत कभी अधिशेष नहीं होता है। और जिस जिस देश में राजस्व अधिशेष की स्थिति आए या राजकोषीय अधिशेष की स्थिति आए, समझिए वहाँ पे सामाजिक कार्य नहीं हो रहे हैं। तो यहाँ पर राजकोषीय नीति की चक्रीयता उत्पादन स्थितियों के सापेक्ष सरकार के व्यय और करों में परिवर्तन की दिशा को दिखाती है। अब अनुचक्रीय राजकोषीय नीति क्या है? अनुचक्रीय राजकोषीय नीति जब सरकार आर्थिक समृद्धि के दौर में विस्तारवादी नीति तथा मंदी के दौर में संकुचनकारी नीति अपनाती है तो इसे अनुचक्रीय राजकोषीय नीति की संज्ञा दी जाती है। ध्यान रहे, आर्थिक विकास और आर्थिक समृद्धि में अंतर होता है।
आर्थिक समृद्धि के दौर में विस्तारवादी नीति अपनाया जाए, यानी कि जब विकास ज़्यादा बेहतर हो रहा हो, आर्थिक समृद्धि बढ़ रही हो, तो उसमें और पैसा लगा देना चाहिए जिससे कि विस्तारवादी नीति बने। लेकिन जब मंदी का दौर आ जाए, मंदी के दौर का मतलब हुआ कि ज़्यादा विस्तार ना हो रहा हो, अर्थव्यवस्था धूमिल पड़ गई हो, तो ऐसी स्थिति में संकुचनकारी नीति अपना ली जाए, यानी विकास को और विकास और कम विकास को और संकुचित करना। इस स्थिति को अनुचक्रीय राजकोषीय नीति की संज्ञा दी जाती है। आर्थिक मंदी के दौरान सरकार के राजस्व में कमी आती है। इस स्थिति में सरकार अनुचक्रीय राजकोषीय नीति का पालन करते हुए सरकारी व्यय में कमी कर देते हैं। इसके विपरीत आर्थिक समृद्धि के दौर में उत्पादन में वृद्धि होने के कारण सरकार के राजस्व में भी वृद्धि होती है और परिणाम स्वरूप सरकारी व्यय में भी वृद्धि होती है। यानी कि जब मंदी का दौर आएगा, जाहिर सी बात है कि अर्थव्यवस्था बेहतर नहीं होगा, तो जब बेहतर नहीं होगा हमें राजस्व कम प्राप्त होंगे, हमें राजस्व कम प्राप्त होंगे तो हम सरकारी व्यय भी कम करेंगे। और जब आर्थिक समृद्धि होगी, राजस्व ज़्यादा प्राप्त होंगे, तो हम सरकारी व्यय में भी वृद्धि करेंगे। ये हो गया अनुचक्रीय राजकोषीय नीति। लंबे समय तक एक अनुचक्रीय राजकोषीय नीति का अनुसरण करने से आर्थिक अस्थिरता में वृद्धि हो सकती है। जाहिर सी बात है, यदि लगातार ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा खर्चा होता रहेगा तो एक समय ऐसा आएगा कि फिर दिक्कतें आएंगी। तो लंबे समय तक अनुचक्रीय राजकोषीय नीति का अनुसरण करने से आर्थिक अस्थिरता में वृद्धि हो सकती है। अचल या स्थिर संपत्ति और माल मानव पूंजी में निवेश को कम हो सकता है। आर्थिक समृद्धि में कमी आ सकती है और निर्धनों के लिए यह स्थिति हानिप्रद हो सकती है। कोई भी चीज़ एक लंबे समय तक एक समान नहीं चल सकता, चाहे वो सकारात्मक हो या वो नकारात्मक हो। अब प्रतिचक्रीय राजकोषीय नीति क्या है? अनुचक्रीय तो आपने देखा, प्रतिचक्रीय राजकोषीय नीति में प्रतिचक्रीय राजकोषीय नीति के अंतर्गत सरकार आर्थिक समृद्धि के दौर में संकुचनकारी नीति तथा मंदी के दौर में विस्तारवादी नीति अपनाती है। देखिए यहाँ पे बेसिक अंतर है। अनुचक्रीय में क्या था? ज़्यादा समृद्धि तो ज़्यादा विस्तार, प्रतिचक्र में क्या है, अगर समृद्धि ज़्यादा है तो यहाँ पे संकुचनकारी होगा। एक छोटे से एग्जाम्पल से आप समझ सकते हैं कि जैसे घर में दो बच्चे हों, एक बच्चा पैसा बहुत कमाता है तो माता पिता उस पर कम ध्यान देते हैं, जो कम कमाता है उसके प्रति सिंपैथी होती है तो उसको थोड़ा सा सपोर्ट भी करते हैं। तो यहाँ पे मंदी को उस कमज़ोर बच्चे की बात समझ लीजिए जिसे माता पिता सपोर्ट करते हैं, तो प्रतिचक्रीय राजकोषीय नीति के आधार पर आप समझ जाएंगे। तो प्रतिचक्रीय राजकोषीय नीति के अंतर्गत सरकार आर्थिक समृद्धि के दौर में संकुचनकारी नीति तथा मंदी के दौर में विस्तारवादी नीति अपनाती है। मंदी के दौर में सरकारी व्यय में वृद्धि, उपभोग और निवेश में आई गिरावट की भरपाई करके उत्पादन में कमी को कम करने का प्रयास करती है। इस नीति के माध्यम से सरकारें मंदी के समय में निजी क्षेत्र को यह विश्वास दिलाने में सक्षम होती हैं कि अर्थव्यवस्था में बहुत अधिक उतार चढ़ाव नहीं होगा। इससे क्या होता है कि जब सरकार मंदी के समय में पैसा ज़्यादा देती है, विस्तारवादी नीति अपनाती है, तो जो सरकारी निवेश हैं, कोऑपरेटिव हैं, प्राइवेट सेक्टर्स हैं, उन्हें यह भरोसा दिलाना सरकार का दायित्व हो जाता है कि आप अगर हमारे यहाँ निवेश करते हैं या आपने अपने आधार को या अपने उत्पादन को बढ़ावा दिया है तो उसमें आपको बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव देखने को नहीं मिलेगा, हम आपके साथ खड़े हैं। इसका मतलब ये होता है। वर्तमान समय में भारत में निजी खपत कम हो रही है और निवेश अनिश्चित है। ऐसी स्थिति में भारत में प्रतिचक्रीय राजकोषीय नीति महत्वपूर्ण सिद्ध हो सकती है। ऋण स्थिरता को भी प्रतिचक्रीय राजकोषीय नीति के द्वारा सुनिश्चित किया जा सकता है। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।